हलो एब्रिवान आज हम कंप्लीट करेंगे हिंदी की वाक्षेट ओके और यह LKG और UKG के लिए है इसमें क्या करेंगे हम पहले खाली स्थान भरेंगे जैसे कि यहां पर चोटा है उसके बाद यहां पर मिसिंग है ना यहां पर कुछ नहीं लिखा है तो हमें इने फिल करना ह यहां पर जो मिसिंग नहीं लिखा हुआ है खाली जगह है उनको फिल करना है कि उसके बाद जो अच्छा राने चाहिए वो हमको लिखने है ठीक है यहां पर हम क्या करेंगे चित्र देखकर सही अक्षर से उसको मिलाना है जैसे यहां पर मा है तो मा से मक्षली मचली होती है उससे हम लोगों को मिलाना है ठीक है और यहाँ पर हम क्या करेंगे अच्छर जोड़कर सब्द लिखेंगे और यहाँ हमने कुछ पिक्चर बनाई हुई है और इसमें हमने जो अक्षर है वो छोड़ दिया है और उस अच्छर को लिखने से इजे जो सब्द है वो पूरा हो ज यहां पे हैं खाली स्थान भरो ठीक है तो हमने आपको लाश्ट में बताया था वर्ण माला छोटे आ से गया तर तो आपको यह कंप्लेट हो गई होगी और नहीं हुई है तो आप एक बार यहां पे देख लो और इसे घर पे कंप्लेट करना इसके बाद हम यहां पे जो यह वर्कशीट है यह कंप्लेट करते हैं ठीक है छोटे आज के बाद क्या आता है छोटा आ बड़ा आ ठीक है बड़ा के बाद छोट चोटी ई, चोटा आ, बढ़ा आ, चोटी ई, बढ़ी ई, चोटा उ, बढ़ा उ, री, और उसके बाद आता है ए, आई, ओ, औ, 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 तो हमारा ये कम्प्लेट हो गया अब यहाँ पे का लिखाए है, न, तो का के बाद क्या आता है, का के बाद आता है, खा, तो हम यहाँ पे खा लिखेंगे खा के बाद गा गा और गा के बाद क्या आता है गा तो अब ये हमारा पूरा हो गया है का खा गा गा का से कमल, खा से खरवोस, गा से गमला, गा से घर अब ये है छः छत्री है ना तो उसके बाद क्या आता है छः छत्री के बाद जहा जाता है जह जहरना और यहां से कुछ नहीं छह जह जह यहां है ना इसी तरह यहां पर दा लिखा हुआ है तो दा की बाद क्या आता है दा की बाद आता है दा दबात उसके बाद धधनुस ठीक है तो दा से क्या होता है दा से दबात उसके बाद आता है धधनुस नानल और पा पतन तो हमारा ये complete हो गया द, ध, न, और पा ये क्या है त, टा से टामाटर इसके बाद क्या आता है धा से ठथीरा दा से डमरूर और धा से धक्कन उके तो हमारा क्या हो गया क, ख, ग, ग, फिर च, छा के बाद ज, ज, या दा है तो Dा के बाद आता है ध, न, प, उटटः, ठ, ड, ध, ठीक है तो अब हम दो ये मिलाएंगे तो ये क्या है आ बड़े असे आम होता है तो हम क्या करेंगे बड़े असे इसको मिला देंगे बड़े असे आम देखो जैसे हम यहां पर आम लिख रहे हैं ना आम ऐसे लिखा जाता है तो इसका जो पहला अच्छा रहे वो क्या है बड़ा आ है ना तो हमें इसी तरह इनका जो शव्द है उनके जो पहला अच्छा रहे उससे उसको मिलाना है तो ये हो गया बड़े आ से आम ठीक है ये क्या है मक्चली मक्चली किसे होती है मासे मासे मच्छली ठीक है और ये क्या है टा टा से टमाटर ठीक ये चमच तो चा से चमच ये जा से जग ठीक है हाँ तो जासे जग है ना तो हमने क्या किया जासे जग को मिला दिया ठीक है तो बड़े आसे आम ठीक है तो हमने बड़े आसे आम को मिलाया ठीक मासे मचली जासे टमाटाय जासे चममाच है ना और जासे जग तो पतंग, पतंग का पहला अच्छर क्या होता है, पा होता है, ना, तो हम इसको प से मैच्छर करेंगे, ठीक है, और ये क्या है, अनार, छोटिया से अनार, तो हम इसको छोटिया से मैच्छ करेंगे, ठीक, ये ना से नल, है ना, नल का पहला अच्छर क्या होता है, ना होता ह और घर से घर, हमने घर को घर, और ये क्या है, कप, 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 ठीक है, तो इस तरह से हम लोगों को मच करना था, चोल एक बड़ रिवाइस करते हैं, बड़े आ से आम है ना, आम, आ का बड़ा चर क्या है, आम का पहला चर क्या है, बड़ा आ, तो हमने बड़े आ से इसको मिला टैमाटर चोटया से अनार है यह पतंग है तो पा से पतंग नल ना से नल और गा से कब तो हमारा ये कंप्लीट हो गया है देख लीजिए आप अब हम इसको कंप्लीट करते हैं यहाँ पर क्या करना है हम लोगों को अच्छर जोड़कर शब्द लिखने हैं जैसे नाला नल है ना और ला इन दोनों को हम जोड़ते हैं तब क्या बनता है नल बनेगा नल ठीक है हमें क्या करना होता है कि दोनों को एक साथ मिला के लिखना होता है फिर एक सब्द बनता है उसको हम पढ़ते हैं नाला ये दोनों अलग अच्छर है और जब हमने इनको मिलाया तो बन गया नल नल च्छात च्छात च्छत ठीक है पाढ़ा पढ़ जब हम इनको मिला के लिख जागा, फल, इसको हम क्या पढ़ते हैं, फल, ठीक, जागा, जग, घर, घर, कप, ठीक, इसी तरह यहाँ पे देखो, यहाँ पे हम लोगों को यह जो शब्द है न, वो पूरे करने हैं, ठीक, यह घर बना हुआ है, तो घर, घर, घर होता है, ठीक, घर, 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 दो अक्षर को मिलाने से घर बनता है, घर, तो यहाँ पे रा लिखा हुआ है, घर, हमको यहाँ पे लिखना है, और यह पूरा सब्द बन गया, घर, ठीक, कापा, कापा मैंसे पा यहाँ पे लिखा हुआ है, और हमें यहाँ पे क लिखके ये सब्द पूरा करना है ठीक है तो हो गया कब ये क्या है जग जग में से गा यहां पर लिखा हुआ है और हम यहां लिखेंगे जग ऐसे ही यह नल है और नल का ला लिखा हुआ है तो हमें यहां पर ना लिखना है ठीक है अब यह हमारा जो शब्द है वो पूरा हो ठीक, अब हम एक बार इसको रिवाइस करते हैं, ठीक है, छोटा आ, बड़ा आ, छोटी इ, बड़ी इ, छोटा उ, बड़ा उ, री, ए, आ, आ, ओ, अउ, अं, अ, ठीक है, अब यहाँ पे खालिस्तान भरना था, क, ख, ग, घ, ठीक है, छा के बाद, ज, ज, यां, ओके, द, द, पा, और टा है यह, यह क्या है, टा, तो टा के बाद क्या आता है, ठा, डा, ढा, ठा, टा, टा, ठा, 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 ठा और ये क्या है अनार, तो छोटेया से अनार, और ये ना से नल, घा से घर और का से कप, इसी तरह यहाँ पे है, ना ला नल, छाता छत, पाढ़ा पढ़, फाला फल, जागा जग, घारा घर, कपा कप, अब यहाँ पे ये चोत्र बने हुए है, ये क्या है? घर है, तो इसको लिखते कैसे है, घरा, घर, ठेके, कप, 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 ठेके, जग, जग, नाल, नाल, ऑके, तो आज ये वरक शिट जो है, कम्प्लिट हो गई, अब हम नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट वरक शिट के साथ मिलेंगे, तब तक, थेंक्यू, अड़े हाँ तो आप इसको एक बार देख लीजिए अच्छे से यह देखें यह है पूरी वर्क्षेट ओके अब यह नेक्स्ट पेस का अब इसके नेक्स्ट पेस यह है इसकी वर्क्षेट ओके यह देखें यह लिह देखें अलाइन से लीजिजव mehrere यह है वली। अपर उलली है해 यहे चनली है कि अलाइन वर्के देखें यह म हुआ आंपक पा एक है कि जए लाखें वर्कर म का झे लूवर्क। मैईं गूघ को कijnंती है झाल